Tarikh is brought to you by Sportsbet.
नमस्कार, मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल प्रोग्राम तारीख। इसमें आपको सुनाते हैं उस तारीख से जुड़े इंटरनेशनल किस्से। आज 4 मार्च है और इस तारीख का ताल्लुक है दुनिया के सबसे गरीब देशों में से एक में हुई विस्फोटों की एक श्रृंखला से, जिसमें 250 के करीब लोग मारे गए और खुद रक्षा मंत्री को बयान जारी करके किसी दूसरे देश के हमले की आशंका को खारिज करना पड़ा। कॉन्गो अफ्रीका की दूसरी सबसे बड़ी नदी है और इस नदी के नाम पर अफ्रीका में दो देश हैं। पहला Democratic Republic of Congo, Africa का दूसरा सबसे बड़ा देश, दूसरा रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। और आज हम बात कर रहे हैं दूसरे वाले कॉन्गो यानी रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की, उसकी राजधानी Brazzaville में हुई एक दुर्घटना की। Brazzaville आपको फ्रेंच नामों सा लग रहा है तो उसका कारण है रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो अतीत में एक फ्रेंच कॉलोनी का हिस्सा रह चुका है और आज भी इस देश की आधिकारिक भाषा फ्रेंच है। Brazzaville के उत्तरी भाग में एक घनी आबादी वाला क्षेत्र है, नाम है ओइंजे। यहाँ के एक बड़े से डंपिंग एरिया में रविवार 4 मार्च 2012 को सुबह के 8 बजे एक विस्फोट हुआ। ये कूड़ा घर बहुत बड़ा होने के बावजूद ऐसा नहीं था जैसा आपको भारत के बड़े शहरों के बाहरी इलाकों में देखने को मिलता है। ये दरअसल एक ऐसा डंप यार्ड था जहां आर्मी अपने हथियार वगैरह डंप करती थी। तो यूं 8 बजे हुआ ये पहला विस्फोट एकमात्र विस्फोट नहीं था। इसके बाद विस्फोटों की श्रृंखला चल पड़ी। कई घंटों तक सैकड़ों ब्लास्ट हुए, जिसमें से 5 ब्लास्ट सबसे बड़े थे। सरकार ने कहा कि इलेक्ट्रिक सर्किट में खराबी की वजह से आग लगी और विस्फोट हुए। कूड़ा घर होने के बावजूद ये आबादी क्षेत्र के नजदीक था और Brazzaville के शस्त्रालय कंपाउंड का हिस्सा था। विस्फोट के बाद लगी आग घरों, चर्चों और व्यावसायिक क्षेत्रों तक पहुंच गई, जिसके चलते 250 के करीब लोग मारे गए। कई लोगों की तो लाशें आज तक नहीं मिली। ढाई हजार के करीब लोगों को चोटें आईं। चौदह हजार के करीब लोग बेघर हो गए। मरने वालों में 6 चीनी मजदूर भी थे जो उस वक्त नज़दीक की एक साइट पर काम कर रहे थे। Brazzaville के एक स्टूडेंट क्रिस्टीन इबाटा ने एसोसिएट प्रेस से बात करते हुए बताया, सभी घरों की छतें उड़ चुकी थीं, जैसे कोई सुनामी यहां से आकर गुजरी हो। कॉन्गो नदी के उत्तरी छोर पर बसा Brazzaville शहर धमाकों से इस कदर दहल गया था कि शहर के निवासियों को लगा उनके देश पर किसी दूसरे देश ने आक्रमण कर डाला है। हालांकि कॉन्गो के तत्कालीन राष्ट्रपति डेनिस सासो गुगेसो ने उस वक्त कोई बयान नहीं दिया, लेकिन उस वक्त के रक्षा मंत्री चार्ल्स ज़ाचरी बोवाओ ने Brazzaville और किन्शासा के नागरिकों शांत को शांत रहने का आग्रह करने के लिए टेलीविजन के माध्यम से एक संदेश दिया। कहा कि देश पर कोई आक्रमण नहीं हुआ है और ये विस्फोट हथियारों के डिपो में लगी एक आग के चलते हुए हैं। लेकिन रक्षा मंत्री ने Brazzaville के साथ में किन्शासा का नाम भी क्यों लिया? Kinshasa डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की राजधानी है। ब्रेज़ाविले और किन्शासा को सिर्फ कॉन्गो नदी का प्राकृतिक बॉर्डर अलग करता है। दोनों शहरों के बीच पाँच किलोमीटर की दूरी थी, फिर भी किन्शासा में आवाज़ें साफ सुनाई दे रही थीं। साथ ही इस विस्फोट से उठ रहे घने बादल भी दोनों राजधानियों में छा गए थे। किन्शासा के एक नागरिक ने बाद में सीएनएन को बताया कि वहां हुए पहले धमाकों से यहां हमारी खिड़कियों के शीशे दरक गए, दूसरे धमाके से सारी खिड़कियों के शीशे टूट गए। रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के नागरिकों की तरह ही शुरुआत में डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो को भी लगा कि उनके देश पर कोई हमला हुआ है या होने वाला है, और उसने कॉन्गो नदी के तट पर सैकड़ों टैंक और सैनिक तैनात भी कर दिए। इसी सब के चलते रक्षा मंत्री चार्ल्स ने अपने बयान में किन्शासा का भी नाम लिया था। रक्षा मंत्री चार्ल्स का बयान इसलिए भी जरूरी हो गया था कि क्योंकि फ्रांस से आज़ादी मिल चुकने के बाद पिछली आधी सदी में रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो ने कुल चार तख्ता पलट देख लिए थे। वहां गृह युद्ध जैसे हालात और किसी भी हमले की आशंका कमोबेश हमेशा ही बनी रहती थी। अगले दिन तड़के कॉन्गो की सरकार ने कैबिनेट की एक आपातकालीन बैठक बुलाई। इसमें अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से पीड़ितों की मदद के लिए आगे आने का अनुरोध किया गया। राष्ट्रपति डेनिस ने शहर भर में कर्फ्यू की घोषणा कर दी और घटनास्थल के चारों ओर एक निषेध क्षेत्र स्थापित कर दिया। दूसरी तरफ फ्रांस के तत्कालीन विदेश मंत्री अलाइन जुप्पे ने चार मार्च को ही घोषणा कर दी थी कि फ्रांस अपनी इस पूर्व कॉलोनी की राजधानी को जल्द से जल्द आपातकालीन सहायता भेजेगा। घटना के बाद सवाल उठने लगे कि एक आवासीय क्षेत्र के आसपास इतना बड़ा आर्म डिपो और वेपन डंप स्थापित करने की क्या मजबूरी थी। इसका जवाब आया लैंड्री ओलिटा की तरफ से। लैंड्री उस वक्त कॉन्गो के राष्ट्रपति के कार्यक्रमों का निर्देशन करते थे। उन्होंने बताया, शस्त्रशाला फ्रांस के औपनिवेशिक शासन के दौरान बनी थी। आज़ादी के बाद से इस शहर की आबादी इतनी बढ़ गई कि लोगों ने हर जगह घर, ऑफिस और चर्च बना लिए। शस्त्रशाला को दूसरी जगह स्थानांतरित करने का प्लान काफ़ी दिनों से चल रहा था और हम जल्द ही ऐसा करने भी जा रहे थे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। उससे पहले ही दुनिया के कुछ सबसे गरीब देशों में से एक के नागरिकों को, जिसके लिए हर सांस एक हादसा है, और बड़े और वीभत्स हादसे का शिकार होना पड़ा। हादसा जो एक तारीख के रूप में आज नौ दस साल बाद भी जिंदा है। तो आज की तारीख में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नई तारीख के साथ, नए किस्सों के साथ और नए किरदारों के साथ। आप देखते रहिए The Lallantop.